हेलो एवरीवन, हेलो प्यारे बच्चों, क्या हाल चाल, कैसे हैं आप सब लोग? I hope you all are doing great. I hope आपकी प्रिपरेशन बहुत बढ़िया चल रही होगी। आपकी प्रिपरेशन को और थोड़ा बेहतर करने के लिए बेटा क्लास इलेवेंथ के फॉर्मूले आज लेके आया हूं आपके लिए। तो क्लास इलेवन में वैसे तो फॉर्मूले थोड़े कम हैं क्योंकि ये मैकेनिक्स है ना ज़्यादातर, तो पूरा एनसीईआरटी पार्ट वन आपका मैकेनिक्स है, लेकिन फिर भी पार्ट टू में आपका थर्मल फिजिक्स वगैरह हो गया, properties of solids and fluids हो गया, उनमें थोड़े फॉर्मूले हैं। इवन मैकेनिक्स में भी फॉर्मूले हैं, ऐसा नहीं है कि फॉर्मूले नहीं हैं। मैं आपको दिखाता हूँ शुरुआत मैंने कहाँ से करी है। प्रोजेक्टाइल मोशन आप देखेंगे तो यहाँ पे आपको सारे फॉर्मूले आपको इंक्लूड करके दे दिए गए हैं, ठीक है। प्रोजेक्टाइल मोशन का आप देखेंगे तो आपको मैक्सिमम हाइट का फॉर्मूला हो गया, what is the relation between H and R वो हो गया, ठीक है, इक्वेशन ऑफ ट्रेजेक्टरी हो गया। तो एक बार अगर आप रीडिंग मारते जाएंगे तो आपको सारी चीज़ें बहुत बढ़िया से कवर होती जाएंगी और आप बहुत बढ़िया तरीके से रिवाइज करते चले जाएंगे, ठीक है। एनएलएम फ्रिक्शन में भी आप देखेंगे तो बहुत इंपॉर्टेंट कुछ फॉर्मूले हैं, जैसे कि एफ बराबर D P by D T हो गया, फिर आपका इम्पल्स मोमेंटम हो गया, फिर कुछ केसेस हो जाते हैं बेटा। उसके बाद आपका पुली का सिस्टम आ जाता है, तो पुली का फॉर्मूला यहाँ पे सारा इंक्लूड किया हुआ है मैंने, ठीक है। Then you have this reaction at of suspension at pulley, उसका फॉर्मूला आ गया। फिर आपका पुली में ये वाला केस आ गया। तो सारे केसेस वगैरह, मोमेंट ऑफ इनर्शिया वगैरह, centre of mass, everything is included. काफी एग्जॉस्टिव है ये, इसको पढ़ लेंगे आप तो इसके बाहर आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, मतलब आपका रिवीजन करने के लिए है ये, है ना। मैं ये नहीं कह रहा कि कभी नहीं पढ़ा है तो ये पढ़ लो हो जाएगा, रिवीजन करने के लिए बहुत बढ़िया है। फिर आपका ग्रेविटेशन हो गया, ग्रेविटेशन के भी सारे फॉर्मूले जो हैं इंक्लूड करा दिए गए हैं यहाँ पे, ठीक है। तो बहुत बढ़िया आपकी तैयारी हो जाएगी, ग्राफ राफ जो होते हैं वो सब इसमें इंक्लूड हो जाता है बेटा। तो क्लास इलेवेंथ का एक बहुत तगड़ा रिवीजन आप कर सकते हो इन नोट्स के द्वारा, ठीक है। आपका सैटेलाइट हो गया है ना, escape theory, escape velocity, orbital velocity, सारी चीजें, potential energy, kinetic energy, mechanical energy, binding energy, सब कुछ इंक्लूडेड है यहाँ पे, ठीक है। केपलर्स लॉ भी इंक्लूडेड है, तो सब कुछ है एकदम डिटेल में है, बहुत बढ़िया नोट्स हैं। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक रहेगा, डाउनलोड कर लीजिएगा और एक छोटा सा प्यारा सा कमेंट जरूर छोड़ दीजिएगा कि आपको अच्छा लगा, नहीं लगा, क्या लगा, ठीक है। मिलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day, see you soon, bye.